हेलो फ्रेंड्स, I hope पढ़ाई आपकी अच्छी चल रही होगी, लेकिन फिर भी काफ़ी लोगों को एक प्रॉब्लम आ रही है, वो है कि लास्ट डे एग्ज़ाम के टाइम में उन्हें अब ये डर लग रहा है कि जो पढ़ा था वो ऐसा लग रहा है कि भूलता जा रहा है, या ये समस्या आ रही है कि बीच में कुछ दिनों हमने गैप कर दिया, अब क्या करें, यह एग्ज़ाम क्या हम क्वालिफाई कर पाएंगे या नहीं, क्या इस एग्ज़ाम में हम अच्छा कर पाएंगे या नहीं। तो इन समस्याओं का एक समाधान है मेरे पास, मैं आपको बताने वाली हूँ। मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बताती, मैं चीज़ों को छोटा करती हूँ। मेरी आदत है, मुझे खुद भी बहुत ज़्यादा चीज़ें अच्छी नहीं लगती, तो मैं दूसरों को भी वही देती हूँ जो मुझे अच्छा लगता है। तो मुझे अच्छी लगती हैं कि कोई एक रूल बताओ जिससे मैं ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूँ। तो ठीक, मैं वैसे आपको एक रूल बताने वाली हूँ जो ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। बहुत सारे रूल, बहुत सारी किताबें, ये सब चीज़ें मुझे नहीं पसंद है, तो मैं आपको दे भी नहीं सकती। तो मैं जो आपको बताने वाली हूँ वो ये है कि देखो, आपका अपना भी हो सकता है, ठीक है, आपका अपना शेड्यूल हो सकता है, आपने अपने तरीके से मैनेजमेंट किया होगा। यह वीडियो उनके लिए है जिन्होंने अभी तक मैनेजमेंट नहीं किया है, ओके, यह वीडियो उन्हीं के लिए है। अब समस्याएं, क्या पढ़ें क्या छोड़ें, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन सा लें, time management कैसे करें, टेंशन हो रही है तो क्या करें, ऐसा लग रहा है कि कोई टॉपिक पढ़ा ही नहीं है, या ऐसा लग रहा है जो पढ़ा है वह भूलता जा रहा है, या मुझे तो ये आता ही नहीं है, ठीक है, तो अब क्या होगा। ऐसे ऐसी समस्याएं आपके सामने आ रही हैं और इस समस्याएं मुझे आपसे, आपसे ही पता चलती हैं। जब मैंने आपका कमेंट देखा कि बहुत टेंशन में है एग्ज़ाम को लेकर, तो प्लीज़ हेल्प करिए मैम। तो देखो, सबसे पहली बात मैं एग्ज़ाम की बात करूं तो एग्ज़ाम आप जानते ही हो कि कब है, दस बजे से साढ़े बारह बजे तक होता है, मतलब ये आपकी टाइमिंग है। तो टाइमिंग नोट करो, जल्दी से एक कॉपी लो और टाइम नोट करो। टाइम आपका क्या है, दस बजे से साढ़े बारह बजे तक, ठीक है। तो ये टाइम आप नोट करो और इस टाइम के आगे आप एक डेट नोट करो, ठीक है। ऐसे मैं आपको बता रही हूँ कैसे करना है आपको, ये मैं आपको बता रही हूँ। फटाफट जल्दी से लेके आओ कॉपी और नोट करो। यहाँ पर डेट नोट करो, ठीक है, डेट। अब डेट आपका आज क्या डेट है, आज क्या डेट है आपका दस है ना, तो ग्यारह से आपको शुरू करना है। तो यहाँ डेट नोट करो ग्यारह, ठीक है, फिर बारह, तेरह, ऐसे सोलह तक की डेट आप नोट करो, ठीक है। इसके बाद यहाँ आप नोट करो टाइम आपकी दस से बारह तीस, ठीक है, दस से बारह तीस, ये आपने टाइमिंग नोट की। अब आपको क्या करना है, जस्ट आपको पर डे यहाँ पर आपको क्वेश्चन करते जाने हैं, ठीक है। आपका एक आप देख लो कि आप एक, एक दिन में कितने क्वेश्चन करने हैं, एक सौ पचास क्वेश्चन, ठीक है। कितने क्वेश्चन करने हैं आपको, एक सौ पचास क्वेश्चन करने हैं। तो आप इस क्वेश्चन को नोट कर लो, कितने क्वेश्चन है, एक सौ पचास क्वेश्चन, ठीक है, ये आपको करने हैं, ठीक है। अब जब आप करोगे, ओके, अब आपको क्या करना है कि एक मैं नियम आपको बता रही हूँ कि रोज़ सुबह दस बजे से साढ़े बारह बजे तक का ये टाइमिंग सिर्फ आप और आपकी किताबें हैं, ठीक है। और किताबें कौन सी, एम सी क्यूज वाली, ठीक है, जिस किताबों में एम सी क्यू है। तो ठीक ऐसे ही जैसे हमारी ओ एम आर सीट मिलती है ना हमें एग्ज़ाम में, तो यहाँ पर हमें ओ एम आर सीट आपके पास हो तो ठीक है, नहीं है तो कॉपी में आप एक जगह लाइनिंग कर लीजिए और ठीक है, और उसके बीच में ऐसे गोला भरते जाएंगे। इस दस बजे से साढ़े बारह बजे के बीच आपको यही काम करना है कि क्वेश्चन खोजेंगे आप, टॉपिक आप अपने सामने रखेंगे, उसके क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे और उसके आगे ये गोला भरते जाएंगे, ठीक है। तो इस आपको ढाई घंटे में एक सौ पचास क्वेश्चन में जितना आप करते हैं यहाँ आपको नोट करना है, ठीक है, डे वाइज। जैसे कल ग्यारह है तो कल आप क्या करेंगे, एक सौ पचास क्वेश्चन यहाँ से लेंगे, एक सौ पचास क्वेश्चन आप लेंगे। अब इस क्वेश्चन में पचास क्वेश्चन मैथ के होंगे, पचास क्वेश्चन आपके साइंस के होंगे और पचास क्वेश्चन जनरल स्टडीज़ के होंगे। अब जनरल स्टडीज़ के जो क्वेश्चन है वो तो आपको आराम से मिल जाएंगे ल्यूसेंट की बुक में, ठीक है। और पूर्वावलोकन जो मैंने आपसे कहा था उसमें आपको साइंस के क्वेश्चन मिल जाएंगे। अब ज़रूरी नहीं है कि सारे टॉपिक ही हों, जितने टॉपिक उसमें है वही करो, जो है वही करो, ठीक है। इसी तरह से मैथ्स के क्वेश्चन है तो आपके पास मैथ्स की जो बुक है वहाँ से क्वेश्चन लो और करो, और उसके बाद यहाँ पर एक कॉपी लो, उसमें एक सौ पचास तक अंक लिख दो और हर क्वेश्चन के आगे उसमें आपको मार्किंग करनी है, ठीक है। अब इस ढाई घंटे में आप ये समझ के करना है कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हो, कोई भी चीटिंग नहीं, खुद से चीटिंग नहीं करनी है, आप खुद से सच बोलना है, ओके। तो इसके बाद जब आप ढाई घंटे बाद आप ये नोट करो यहाँ पर कि आपने कितने क्वेश्चन किए, ठीक है। ये नहीं कि आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, ये कि आपने ओ एम आर सीट पर कितने गोले भरे हैं, ठीक है। ओ एम आर सीट आपको मानना है कि आपकी जो कॉपी है वो ओ एम आर सीट है, ठीक है। तो आपको वहाँ पे गोले भरने हैं। तो अब आप ये देखो कि पहले दिन आपने किसने किए, ठीक है। ठीक ऐसे ही अगले दिन बारह तारीख को भी एक आपको करना है, एक सौ पचास क्वेश्चन का लक्ष्य लेना है और आपको देखना है कि ढाई घंटे में आप कितने क्वेश्चन कर ले रहे हो, ठीक है। इसकी तैयारी के लिए आपको एक दो घंटे पहले आपको तैयारी करनी पड़ेगी। तो चाहो तो आज की रात ही तैयारी कर लो कि एक सौ पचास क्वेश्चन कल कौन से करने हैं, उन क्वेश्चंस को आप रख लो, ठीक है। वो टॉपिक्स आप रख लो, क्वेश्चन मत रखो, वो टॉपिक रख लो कि इस इस टॉपिक से कल हमें क्वेश्चन करने हैं। तो इस छः दिन में आप बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन कर लोगे, हर टॉपिक आप कवर कर लोगे, ठीक है। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? तो इस तरह से आपको क्या होगा कि एक जो टाइमिंग है, एग्जाम की जो टाइमिंग है, तो इसके लिए आपका ब्रेन, जो आपका माइंड है ना, वो सेट हो जाएगा, ठीक है। आपका माइंड, आप देखो करना क्या होता है, अपने माइंड को बेवकूफ़ बनाना होता है। तो अभी आपके माइंड को जो डर लग रहा है उस डर से निकालने के लिए आपको लगातार छः दिन एग्जाम देने हैं। जब छः दिन आप एग्जाम दोगे तो सातवें दिन के लिए आपका माइंड तैयार होगा कि आज भी यार ये वही एग्जाम है जो हम रोज़ दे रहे हैं, ठीक है। तो आप आराम से उस दिन का एग्जाम आप बिना डरे दोगे। अब इस ढाई घंटे में अगर आपने चीटिंग की तो उसका खामियाजा भुगतने के लिए आपको तैयार होना पड़ेगा। आपको कम से कम छः दिन तो दो। अभी आप देखो जो गोल्ड मेडल मिले हमारे देश को, ठीक है, ओलंपिक में जो गोल्ड मेडल मिला, जो भी मेडल्स मिले, उसकी तैयारी देखो कितने पहले से वे लोग कर रहे थे, काफ़ी पहले से, बचपन से तैयारी करने पर आज उनको परिणाम हासिल हुआ। यही वजह होती है कि खेल वगैरह जो होते हैं वहाँ एक दिन जब मेहनत दिखती है तो हमें उनके पैसे दिखाई देते हैं कि उनको यार पूरा देश देख रहा है, पूरा विश्व देख रहा है, उनको इतने पैसे मिल रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, वगैरह वगैरह। लेकिन हम ये नहीं देखते कि उन्होंने उसके लिए मेहनत कितनी करी है, ठीक है। अभी मैं आपको छः दिन का देख रही हूँ, आप खुद देखना कि आप इस छः दिन में आपको इन्हीं ढाई घंटों में आपको कितनी समस्याएं आने वाली हैं। लेकिन उन समस्याओं से जूझ कर अगर आपने इस छः दिन हर दिन ढाई घंटे दे दिए तो यकीन मानो आपकी क्षमता इस समय जो भी है इससे कई गुना बढ़ जाने वाली है। तो यह सब कुछ सिर्फ और सिर्फ आप पर निर्भर करता है कि आप अपनी क्षमता को बढ़ाते हो या नहीं बढ़ाते हो। अब दूसरी बात, उनके लिए जो बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं उनके लिए भी मैं ये कहूँगी यही काम करना है और कुछ नहीं करना है। मुझे कुछ नहीं सुनना, कुछ नहीं सोचना, कुछ नहीं करना, बस यही करना है। आपको कुछ सोचना ही नहीं है कि हारेंगे, जीतेंगे, फेल होंगे, पास होंगे, कुछ नहीं सोचना है, लेकिन आपको ये क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। 150 क्वेश्चन ढाई घंटे, ये आपके और आपकी किताबों के बीच में ना मैं आऊँ ना कोई और टीचर आए, कोई भी नहीं, मोबाइल आना ही नहीं चाहिए। मोबाइल में सिर्फ आप टाइमर सेट करोगे कि 10 बजे से साढ़े बारह का, ये आप टाइमर सेट करो, मतलब अलार्म लगा दो कि इतने बजे बारह, साढ़े बारह बजे तक मुझे करना है। थोड़ा भी ज़्यादा नहीं, चीटिंग बिल्कुल नहीं करनी है। इस ढाई घंटे में आपके मोबाइल को आप आ, आ, क्या मैं कहूँ कि आ, या तो ऑफ़ कर दो या फिर इसको एरोप्लेन मोड पे डाल दो, ठीक है। कॉल नहीं आनी चाहिए, किसी से बात नहीं करनी है, मोबाइल में कुछ भी नहीं देखना है, चाहे कितना भी आपको इंपॉर्टेंट लगे, लेकिन उसको अगर कुछ लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है देखना है तो उसको कॉपी पे अलग नोट कर लो कि ये मैं साढ़े बारह बजे के बाद मुझे देखना है, ओके। लेकिन साढ़े बारह बजे के बीच, दस से साढ़े बारह के बीच आपके और आपकी जो किताबें हैं, एम मतलब जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, उसके बीच में कोई नहीं आना चाहिए। आप खुद देखो, पहले दिन आप कुछ कम क्वेश्चन करोगे, दूसरे दिन उससे ज़्यादा आपकी क्षमता बढ़ जाएगी, अगर पहले दिन आपने मन से क्वेश्चन किए तो। ओके, समझ में आया आपको क्या करना है? सिर्फ एक रूल फॉलो करो। मुझे कम से कम रूल अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा रूल मुझे अच्छे नहीं लगते, और मैं जानती हूँ कि मैं अकेली नहीं हूँ जिसे रूल कम अच्छे लगते हैं। एक ही रूल रहे, हम उसे बार बार फॉलो करें, ये बेहतर होता है। तो आज आप इसको करोगे, आज से छः दिन आप ये काम करोगे। बाकी कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, क्या पढ़ने हैं, ये सब सोचना ही छोड़ दो। जो भी टॉपिक हैं वे आपके सामने हैं, उनसे दो तीन टॉपिक नोट करो और क्वेश्चन आपको 150 करने हैं, ठीक है।
अब मैथ से ले लो, साइंस से ले लो, जो जनरल स्टडी है उनसे ले लो, हर सब्जेक्ट से कुछ कुछ क्वेश्चन लेके मतलब अलग अलग टॉपिक ले लो और छः दिन में आप उनको करो, ठीक है। ये ढाई घंटे में आप एक क्वेश्चन करने हैं आपको। तो ल्यूसेंट ले लो, पूर्वावलोकन ले लो, मैथ्स की कोई बुक ले लो ऑब्जेक्टिव, और ये काम आप करो, ठीक है। सिर्फ इतना ही करो, बाकी ये सारे कुछ कुछ भी नहीं सोचना, कुछ भी नहीं सोचना कि क्या हो रहा है। ये बस आप एक दिन तो करके देखो, कल आप करोगे ना, जैसे ग्यारह को, ग्यारह को आप करोगे, उसके बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको अब आपके दिमाग में कुछ और सोच आएगी ही नहीं। अब आपको ये लगेगा कि ये वाला क्वेश्चन मेरा बचा था, चलो इसको पढ़ते हैं, ठीक है। तो आप एक काम करो और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपने जब ये किया तो आपको कैसा लगा, क्या आपके अंदर ऊर्जा आई। देखो आपको कोई motivate नहीं कर सकता, मेहनत और उस मेहनत को करने के लिए जो इच्छा शक्ति होती है वही आपको motivate करती है, वरना जितने मोटिवेशनल गुरु हैं वे कुछ नहीं कर सकते, कोई कुछ नहीं कर सकता। अब मोटिवेशंस अंदर से आती है, या बुखार नहीं है कि आपने ऊपर से पट्टी बदल दी तो पट्टी कितने दिन काम कर, जो जितने भी मोटिवेशनल गुरु होते हैं ना, वे बुखार में जो पट्टियाँ हम बदलते हैं उस पट्टी बदलने के जैसे होते हैं, उससे बुखार उतरता नहीं है, थोड़ी देर के लिए कम हो जाता है, राहत मिल जाती है, लेकिन अंदर बुखार रहता है। वो तभी ठीक होगा जब आप दवा लेंगे, तो वो दवा आपके अंदर से आएगी, ठीक है। ये पट्टी बदलने वाला काम मत कीजिए, मोटिवेशनल गुरु मत खोजिए, आप खुद को motivate करिए, खुद से करिए, ओके। तो मैं आपको motivate करने नहीं आई थी, मैं आपको काम बताने आई थी कि आपको करना क्या है, ओके। तो आप एक काम करो, आपको खुद ही मोटिवेशन मिल जाएगी। और आप छः दिन कर लो तो सातवें दिन आपको कुछ नहीं करना होगा, जैसे छः दिन किया एग्जाम दिया था वैसे सातवें दिन एग्जाम देना है, okay. All the best, I hope आप ये काम करोगे और मुझे बताओगे भी कि आपको ये काम करके कैसा लगा। एग्जाम देके खुद का एग्जाम खुद ही ले रहे हो, इससे खुशी की बात क्या होगी, ओके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।